Hello everyone, a female student arrives at the Imperial College का ये पार्ट नंबर नाइन है। अगर आप लोगों ने इस सीरीज़ के पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो I suggest कि आप उन्हें पहले देख लें। So let's get started. Sangchi यूनजी से कहती है कि मैंने एग्ज़ाम से पहले बहुत ही पढ़ाई की थी, पर जब पेपर मेरे हाथ में आया तो मेरा दिमाग खाली हो गया, मेरा दिल भी। क्या अब सब कुछ ख़त्म हो गया? यूनजी कहता है कि हाँ, ये सब कुछ ख़त्म हो गया है, पर हमारे लिए ये एक नई शुरुआत है। एग्ज़ाम ख़त्म होने की खुशी में सभी लोग चियानफेंग रेस्टोरेंट में आए होते हैं। संगची और यानियन को तो रिज़ल्ट की फ़िक्र होती है, तो यूनजी अपनी स्पीच देकर सभी लोगों को मोटिवेट करता है। कुछ लड़कियां आकर सभी लड़कों के पास बैठ जाती है। संगची देखती है कि एक लड़की यूनजी के पास बैठी है। वो लड़की कहती है कि यूनजी, तुमने लांची को रिजेक्ट कर दिया, तो तुम क्या किसी और लड़की को पसंद करते हो? लांची स्मार्ट है, टैलेंटेड है, फिर भी तुमने उसे रिजेक्ट कर दिया, तो तुम्हें किस टाइप की लड़की पसंद है? फिर तो वो दोनों ही लड़कियां यूनजी को ज़बरदस्ती ड्रिंक पिलाने लगती है। तो संगची वहाँ आती है और यूनजी के बदले में वो ड्रिंक करती है। उसके बाद यूनजी सभी लोगों को बताता है कि उसे संगची जैसी लड़की पसंद है। सभी लोगों को तो पता लग जाता है कि यूनजी संगची को ही पसंद करता है। यान यान उठकर कहता है कि चीफ, फाइनली आपने मान ही लिया, मैं कब से अपने आप को रोके हुए था। दरअसल मुझे आप सभी को ये बात बतानी है कि जब हम पहाड़ों में मार्शल आर्ट सीखने के लिए गए थे तब ये दोनों ही यान यान को चुप करा देते हैं कि हमारा भांडा तू क्या सबके सामने फोड़ेगा। फिर तो वहाँ सभी मौजूद लोग उन दोनों के रिश्ते के बारे में बातें करने लगते हैं, जिससे वेन युआन को अच्छा नहीं लग रहा होता। चियान ये बात नोटिस कर लेती है। वापस आते टाइम यूनजी संगची को घर छोड़ने के लिए आ रहा था। ये दोनों तो उन्हें दूर से ही देख रहे थे। अचानक से ही दोनों नीचे गिर जाते हैं तो ये लोग बहाना मार के वहाँ से जाने लगते हैं, पर इन दोनों को तो इससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ रहा था। अगले दिन एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आ जाता है, जिसमें वेन युआन पहले नंबर पर था, तो सभी लोग उसे कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे थे। यान यान अपना नाम ढूंढ रहा था। जब वो देखता है कि वो तो बीसवें नंबर पर है, वो तो इतना खुश हो जाता है कि सभी लोग उसे देखकर हंसने लगते हैं। लियान सांगची का नाम ढूंढ रही थी। यूनजी परेशान था। यान यान उसके पास आता है और कहता है कि मैं बीसवें नंबर पर आया हूँ और मैं पास हो गया हूँ, मैंने यान फैमिली का नाम नहीं डुबाया है। यूनजी कहता है कि संगची का क्या, तो यान यान कहता है कि संगची मुझे नहीं पता, आप उसे खुद ही पूछ लेना। लियान भागती हुई संगची के डैड के पास आती है और वो कुछ बोल पाती उससे पहले ही उसका चेहरा देखकर सांगची के डैड समझ जाते हैं और परेशान होने लगते हैं कि मेरी बेटी शायद फेल हो गई होगी। यहाँ पर सांगची यूनजी के पास आती है। उसका चेहरा देखकर यूनजी कहने लगता है कि कोई बात नहीं, इसमें तुम्हारी कोई भी गलती नहीं है कि तुम फेल हो गई हो। सांगची ज़ोर से चिल्लाकर कहती है कि मैं अठारहवें नंबर पर आई हूँ। यूनजी कहता है कि अच्छा तो तुमने कर दिखाया, तुमने तो मुझे डरा ही दिया था, मुझे तो लगा था कि तुम फेल हो गई होगी। दूसरी तरफ लियान भी ये बात सांगची के डैड को बता देती है, जिसके कारण उसके डैड तो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं। वो कहते हैं कि उसने हमारी फैमिली का नाम रोशन कर दिया, वैसे ये सांगची गई कहाँ है? तो लियान कहती है कि वो तो चीफ से मिलने गई है। ये सुनकर सांगची के डैड कहते हैं कि फिर से वो लड़की वहाँ चली गई, देखो तो ज़रा उसे अपने डैड की तो कोई फिक्र ही नहीं है, जल्दी से उसे यहाँ बुला कर लाओ, हमें साथ मिलकर सेलिब्रेट करना है। सांगची वेनयुआन के साथ वापस आ रही थी, जहाँ पर वो सोंगिन से टकरा जाती है। सोंगिन तो हमेशा की तरह उसकी बुराई करने लगती है। जब वो थक जाती है तो वो वेनयुआन के पास आती है और उसके बारे में भी भला बुरा बोलने लगती है। सोंगिन कहती है कि इस सांची ने मेरे हस्बैंड को चुरा लिया है, ये कितनी बुरी है। ये सुनकर वेन युआन सोंगिन को सुनाने लगता है। वो इतना ज़्यादा बोलता है कि सोंगिन तो चुप हो जाती है और वहाँ से चली जाती है। सोंगिन के जाने के बाद वेन युआन सांगची से पूछता है कि क्या तुम मेरे साथ नहीं चलने वाली? तो सांगची कहती है कि नहीं, मुझे घर वापस जाना है। वेन युआन सांगची को जाते हुए देखकर एक पास्ट की बात सोचता है कि जब उसे लोग परेशान कर रहे थे तो सांगची ने आकर उसकी मदद की थी। उस वक्त तो सांची हमेशा वेन युआन की बात माना करती थी और उसका ज़्यादा ध्यान रखा करती थी, पर अब हालात ऐसे नहीं रहे हैं। अब तो वेन युआन सांगची को कुछ भी करने को कहता है तो सांगची झट से उसे मना ही कर देती है। फिर वेन युआन ठान लेता है कि वो अपने दिल की बात सांगची को बता देगा। वो सांगची का वही फेवरेट घोड़ा लाता है और कहता है कि सांगची, बचपन में ये तुम्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद था ना। सांगची तो उसे देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है। फिर वो दोनों ही साथ मिलकर शिकार पर जाते हैं, जहाँ रास्ते में वेन युआन अपनी बात को रखता है कि जब मैं छोटा था तब तुम ही एक थी जो मुझे इक्वली ट्रीट करती थी, बाकी सभी लोग तो मुझे नीची नज़रों से देखा करते थे। जब हम दोनों अलग हो गए तो हमने एक दूसरे को लेटर लिखना स्टार्ट कर दिया। जब मैं बियानसिंग सिटी में था तो तुम एकलौती ही मेरी दोस्त थी। उसके बाद तो तुम भी कॉलेज में पढ़ाई करने के लिए आ गई। तब मैंने अपनी क्लास को बदल दिया क्योंकि मैं सब कुछ तुम्हारे साथ सहना चाहता था। लालटेन फेस्टिवल में तुम्हारी बेइज्जती सबके सामने ना हो, इसलिए मैंने चियान को भी भेजा था तुम्हारी मदद करने के लिए। तुम जब पहाड़ों में मार्शल आर्ट सीखने के लिए गई थी तब मैंने सोचा सांगची उसे रोक देती है कि आगे कुछ मत बोलो, तो फेनियुआन कहता है कि मेरी बात अभी पूरी नहीं हुई है, ये सब कुछ मैंने तुम्हारे लिए इसलिए किया क्योंकि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ।
मुझे ये बात अच्छी तरीके से पता है कि तुम और यूनजी एक दूसरे से प्यार करते हो, पर फिर भी मैं तुमसे प्यार करना चाहता हूँ क्योंकि ये मेरी चॉइस है। ये सुनकर सांगची कहती है कि देखो वेन्युआन, हम दोनों ही अब मैच्योर हो गए हैं, मेरे दिल में यूनजी के अलावा किसी और के लिए जगह नहीं है, तो प्लीज़ तुम मुझ पर अपना टाइम वेस्ट करना बंद कर दो, बाकी हम दोनों हमेशा अच्छे दोस्त तो रहेंगे ही। ये कहकर सांगची तो चली जाती है। उसके बाद वेन्युआन कहता है कि बचपन में अगर हम ना मिले होते तो आज चीज़ें कुछ और होती। सांगची, तुमने मेरे लिए कोई भी रास्ता अब नहीं छोड़ा है। सांगची जब यूनजी के पास जाती है तो वो गुस्सा करने लगता है कि तुम वेन्युआन के साथ अकेले में शिकार करने गई थी। वो गुस्सा हो रहा था तो सांगची ये देखकर उसे किस करती है एंड कहती है कि अब तो तुम्हारा गुस्सा शांत हो गया ना। फिर तो वो दोनों ही अपनी शादी और बच्चे तक की बात करने लगते हैं। फिर सांगची अपने भाई सांगयू के कमरे में थी और जो भी यूनजी ने कहा वो उसकी फ़ोटो के सामने देखकर बातें करने लगती है। इतना ही नहीं, वो तो यूनजी की काफ़ी तारीफ़ भी कर रही थी। पीछे से उसके डैड ये सारी बातें सुनकर हार्ट अटैक की गोलियां खाने लगते हैं। अगले दिन सांगयू की कब्र के पास सांगची के डैड और यूनजी मिल जाते हैं, जहां पर सांगची के डैड कहते हैं कि मुझे पता है कि तुम सांगयू के अच्छे दोस्त हो, पर मैं सांगची के लिए एक ऐसा पति ढूंढना चाहता हूं जो कि हमेशा उसे सेफ रखे। ये सुनकर यूनजी कहता है कि मैं आपको तब तक मनाता रहूँगा जब तक कि आप इस रिश्ते के लिए राज़ी नहीं हो जाते। तो सांगची के डैड कहते हैं कि फिर तो तुम ट्राई कर लो जितनी ट्राई करनी है। दूसरी ओर हम देखते हैं कि यान यान अपनी माँ को बता रहा होता है कि वो किसी लड़की से प्यार करता है और उससे शादी करना चाहता है। वो लड़की सांग फैमिली से बिलोंग करती है। यहाँ पर यान यान की माँ को ऐसा लगता है कि यान यान सांगची की बात कर रहा है, पर यान यान लियान की बात कर रहा था। सांगची के डैड को भी लियान के बारे में पता लग जाता है कि लियान और यान यान एक दूसरे से प्यार करते हैं, तो वो तो झट से इस रिश्ते के लिए मान जाते हैं। जब यान यान की फैमिली सांगची के घर पर शगुन वगैरह लेकर आती है तो यान यान की माँ तो सांगची की ही तारीफ़ किए जा रही थी, पर जल्दी ही उनकी गलतफहमी दूर हो जाती है। यान यान कहता है कि माँ, मैं लियान से प्यार करता हूँ। यह सुनकर यान यान की माँ तो बिना कुछ सोचे समझे लियान की सबके सामने बेइज्जती करने लगती है कि यान यान, तुम एक नौकरानी से कैसे प्यार कर सकते हो। उसको तो इससे भी चैन नहीं पड़ता, तो वो तो सांगची के डैड को भी सुनाने लगती है कि आपने क्या सोच समझ कर इस रिश्ते के लिए हाँ कह दी, आप यान फैमिली के एक लड़के की शादी एक नौकरानी से तय कैसे कर सकते हैं। सांगची के डैड को तो लग ही रहा था कि यही होने वाला है।
रात में वेन युआन जब लांजी से मिलता है तो वो कहता है कि हम दोनों की हालत तो एक जैसी ही है, हम दोनों एक ही नाव पर सवार है। वेन युआन तो लांजी को भड़काने लगता है। इन दोनों की बातों से हमें पता चलता है कि जैसे वेन युआन और सांगची बचपन के दोस्त हैं, उसी तरह से लांजी और यूनजी भी बचपन से ही दोस्त है और एक साथ रहे हैं। वेन युआन कहता है कि तुम्हारी स्टोरी सुनकर मुझे ऐसा लगता है कि यूनसी ने तुम्हें कभी भी पसंद नहीं किया है। लांजी को लगता है बुरा और लांजी वहाँ से जाने लगती है तो वेन युआन उसे रोक कर कहता है कि तुमने तो बहुत ही आसानी से हार मान ली, मुझे लगता है कि तुम्हें हार नहीं माननी चाहिए क्योंकि क्या पता हमारा नसीब कब बदल जाए। वेन युआन जब वापस जा रहा था तो वो देखता है कि सोंगिन किसी से झगड़ा कर रही है। वो लोग तो सोंगिन पर हाथ उठाने वाले थे पर बीच में वेन युआन आ जाता है और सोंगिन की मदद करता है। वो सोंगिन को सलाह देता है कि तुम ऐसे फालतू काम करना बंद कर दो और हमेशा की तरह वो सोंगिन को सुनाकर चला जाता है। यूनजी और सांगलैंग को नमक की कालाबाजारी के बारे में जब पता लगता है तो सांगलैंग इस केस के बारे में इन्वेस्टिगेशन करना चालू कर देता है। वेन युआन को जब ये बात पता लगती है तो वो जियान से कहता है कि हमें थोड़ी देर के लिए रुक जाना चाहिए, जब ये मामला शांत हो जाता है तो हम फिर से नमक की कालाबाजारी करना स्टार्ट कर देंगे। आगे हम देखते हैं कि यूनसी के हाथ में राजा का दिया हुआ लेटर था, उसमें जिन जिन स्टूडेंट ने एग्ज़ाम पास किया था उसके हिसाब से उसको सरकारी नौकरी मिलेगी, जिसमें पहला नाम था वेन युआन का। वेन युआन को कोर्ट में वाइस मिनिस्टर की पोस्ट मिली थी। यानियन को भी कोर्ट में एक आर्मी ऑफिसर की जॉब मिली थी, यानी कि पेट्रोलिंग करने वाला एक सिपाही। फिर सभी स्टूडेंट को ये बात बताई जाती है और सभी लोग खुश नजर आ रहे थे। सांगची का नाम उसमें नहीं था तो सांगची थोड़ा सैड हो जाती है। इसके बारे में ह्यूनजी जब राजा से बात करने के लिए जाता है तो वो सांगची के बारे में बहुत ही ज़्यादा अच्छी अच्छी बात करता है। राजा को भी उसके विचार अच्छे लगते हैं कि एक लड़की अगर गवर्नमेंट ऑफिसर बनती है तो ये उसकी कंट्री के लिए अच्छा ही है। राजा थोड़ा बहुत सोचने के बाद सांगची को इंपीरियल कॉलेज का मैनेजर बना देते हैं। यूनसी जब घर वापस आता है तो वो लांजी को अपने घर पर देखता है। आजकल लांजी उसके घर के चक्कर कुछ ज़्यादा ही काट रही थी। वो दोनों जब बाहर जाते हैं तो सांगची भी उन दोनों को बात करते हुए देख लेती है। फिर तो वो यूनसी पर इतना गुस्सा करती है कि वो उसे बात करना ही बंद कर देती है। यूनसी उसे समझाता है कि उन दोनों के बीच अब कुछ भी नहीं है। अगले दिन यूनसी सांगची का हाथ मांगने के लिए उसके डैड के पास गया होता है फुल तैयारी के साथ, पर पीछे से हम वेन युआन को आता हुआ देखते हैं, वो भी इसी काम के लिए आया था।
सांगची के डैड तो वेन युआन को झट से पसंद कर लेते हैं। सांगची कहती है कि डैड, आपको पता है ना कि मैं यूनसी से प्यार करती हूँ, तो फिर आपने वेन युआन को कैसे चूज़ कर लिया। इसी बात को लेकर ये दोनों बाप बेटी तो कुंग फू करने लगते हैं। जब ये दोनों थक जाते हैं तो सांगची के डैड कहते हैं कि एक मिनट, हम दोनों आखिर में लड़ क्यों रहे हैं, लड़ना तो इन दोनों को चाहिए। फिर सांगची के डैड उन दोनों से कहते हैं कि जो लड़ाई में जीत जाएगा सांगची उसी से ही शादी करेगी। सांगची मना करती है कि डैड आप ऐसा नहीं कर सकते, मैं यूनजी से ही शादी करना चाहती हूँ। पर ये दोनों तो मान जाते हैं कि हाँ हम इसके लिए तैयार हैं। फिर लड़ाई करने के लिए बीच बाज़ार में मंच तैयार किया जाता है और ये दोनों फाइट करने जाते उससे पहले ही ये वाला एपिसोड यहीं पर ही ख़त्म होता है। वैसे गाइज आपको क्या लगता है कि इस फाइट में कौन जीतेगा, मुझे कमेंट करके बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो उसे लाइक भी कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को SUBSCRIBE भी ज़रूर कर देना। Thanx för watching, bye bye.